Good morning students. Students, today I am going to start a new chapter of accounts class 11th. That is very important chapter. And students, chapter name is cash book. बेटा ACCOUNTS का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर शुरू कर रहे हैं, कैश बुक। अब नाम से पता चल रहा है कि कैश बुक क्या होगी। सर कोई ऐसी किताब या कोई ऐसी बुक जिसमें हम कैश के रिलेटेड ट्रांजैक्शन लिखते होंगे, या तो यहाँ पे हम रिसिप्ट्स जो पैसा आ रहा है वो लिखते होंगे मगर क्या कैश, या यहाँ पे पैसा जा रहा है मगर क्या चीज़, सिर्फ कैश के रिलेटेड ही, या तो कैश के ट्रांजैक्शंस होंगी या तो बैंक के ट्रांजैक्शंस होंगी। ऐसी कोई किताब जिसमें हम कैश या बैंक की ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करते होंगे, क्योंकि हम कहते हैं कि अब बार बार लेजर बनाने से अच्छा है कि हम एक किताब बना देते हैं, एक बुक बना देते हैं जिसमें सिर्फ हम कैश के रिलेटेड ट्रांजैक्शन लिखेंगे, तो उस बुक का नाम दे देंगे हम कैश बुक। ठीक है, तो उस बुक का नाम दे देंगे हम cash book. So cash book में हम क्या करेंगे सर, जो रिसिप्ट साइड है जहाँ पे पैसा आ रहा है वो, वो डेबिट साइड हो जाएगी, यहाँ से पैसा जा रहा है वो क्रेडिट साइड हो जाएगी। ठीक है, जब पैसा आएगा तो आपने डेबिट साइड रिकॉर्ड करना है, जब पैसा जाएगा तो क्रेडिट साइड रिकॉर्ड करना है हमने। अब सर कैश बुक कितनी तरह की होती है? देखिए बेटा, cash book is of two types, दो तरह की होती हैं। एक बेटे बेटा बोलते हैं सिंगल कॉलम कैश बुक, एक single column cash book, cash book होती है जिसको आप ना सिंपल कैश बुक बोलते हो। ठीक है, इसमें सिर्फ कैश का कॉलम होगा, इसमें एक ही कॉलम होगा कैश का। सेकंड होती है बेटा डबल कॉलम कैश बुक। ठीक है, इसमें दो कॉलम होंगे, वो कैश बैंक के भी हो सकते हैं। ठीक है, तो एक होती है सिंगल कॉलम कैश बुक, एक होती है डबल कॉलम कैश बुक। दो तरह के कैश बुक दो तरह की हो सकती है, सिंगल कॉलम और double column cash book. तो स्टूडेंट्स, मैं पहले आपको सिंगल कॉलम कैश बुक का एक क्वेश्चन करवाता हूँ, जिससे आपको इसका फॉर्मेट भी समझ आ जाएगा, सिंगल कॉलम कैश बुक कैसे करना होता है। तो देखिए, जैसे देखिए स्टूडेंट्स, एक क्वेश्चन गिवन है, enter the following transactions in single column cash book. Single column cash book में आप याद रखना सिर्फ कैश के रिलेटेड ही ट्रांसैक्शन लिखनी होती है, जिसमें कैश ही इन्वॉल्व हो, ठीक है। जैसे को commence business with cash, bought goods for cash, paid carriage, carriage, sold good for cash, receive from Ram, paid to Shiv Shankar, cash sales, purchase furniture for office use, ये कुछ ट्रांसैक्शन मुझे दी हुई है, ठीक है। अब मैंने इसका फॉर्मेट बनाना है। फॉर्मेट क्या होगा, देखिए सिंगल कॉलम का, ये सिंगल कॉलम कैश बुक का फॉर्मेट है बेटा। सबसे पहले date, particular, ledger folio, cash, date, particular, ledger folio, cash. Same जैसे आपने लेजर का फॉर्मेट बनाया था, सेम वही फॉर्मेट है। डेबिट, क्रेडिट। अब हम देखते रहना है कि हमारी कैश किस साइड आ रही है, ठीक है। जैसे मैंने पहली ट्रांसैक्शन की कमेंस बिजनेस विद कैश, ये आएगा cash account D R to capital account, cash debit side आ रही है, डेबिट साइड ही आएगी, नाम किसका लेगी, कैपिटल का। तो मैंने सो यहाँ पे कैश की एंट्री लिखनी है। जैसे फर्स्ट मई को मैंने कैपिटल अकाउंट लिख दिया, कैश में पच्चीस हज़ार रुपया, पहली एंट्री ये आ गई, ठीक है। अब ये देखिए थर्ड मई की, ठीक है, ये मंथ है मई का, ठीक है, मई का। अब कहता है brought goods for cash, goods खरीदे कैश दी, तो कैश गई, कैश कहाँ पे आएगी, हमारी क्रेडिट साइड आई होगी, तो क्रेडिट साइड ही आएगी, नाम किसका आएगा, परचेज का। तो सेम मैंने यहाँ पे लिखा purchase account ten thousand rupees. फिर देखिए थर्ड एंट्री पेड कैरेज, खर्चा है तो carriage account D R to cash account, ये हुई होगी। तो कैश हमारी क्रेडिट साइड है, क्रेडिट साइड आएगी, कैरेज का नाम आ जाएगा। तो देखिए कैरेज वाली एंट्री आ गई यहाँ पे, ठीक है। फिर देखिए sold good for cash, cash I, cash to sale, अब टू सेल आएगी क्योंकि कैश डेबिट साइड है, तो यहाँ पे हम टू सेल्स लिखेंगे चार बी की एंट्री। सो इस तरीके से हमने ये बुक बनानी होती है, ठीक है, जिसमें हमने सिंगल कॉलम देखना होता है। जब सिंगल कॉलम कैश बुक देखेंगे तो कैश की एंट्रियाँ लेंगे। जैसे लिखा रिसीव फ्रॉम राम, कैश आई हमारे पास तो टू राम लिखा हमने टेन थाउजेंड रुपीज़। जब पैसा आएगा यहाँ लिखना है, जब पैसा जाएगा तो यहाँ लिखना है, ठीक है। कैश आएगी यहाँ लिखना है, कैश गई तो वहाँ लिखना है, सिंपल याद रखो आप। फिर पेड फॉर एडवर्टीजमेंट, पैसा गया बाय एडवर्टीजमेंट। फिर purchase goods from Mahesh on credit, उधार पे खरीदे हैं, उधार पर चीज़ लेनी नहीं हमने, हमने सिर्फ कैश वाली चीज़ें लेनी, ये एंट्री आएगी नहीं हमारी, ठीक है, उधार वाली चीज़ें लेनी नहीं है। पेड टू महेश, महेश को पे किए, कैश गई by Mahesh. Paid wages, cash गई by wages. Receive for commission, receive for commission, अब आपने कमीशन रिसीव किया, पैसा आया बाय टू कमीशन, यहाँ पे आ गया। फिर withdraw for personal use, cash आपने विड्रू किया पर्सनल यूज़ के लिए, सो कैश गई बाय ड्राइंग। फिर पेड सैलरी, सैलरी पे की, कैश गई सैलरीज। इस तरीके से हमने सिंगल कॉलम जो है कैश बुक बनानी है, ठीक है। तो I hope आपको सिंगल कॉलम कैश बुक समझ आई होगी। सिर्फ इसमें कैश की ट्रांसैक्शन लेनी है, याद रखना, सिर्फ कैश की, ठीक है। ये होगी आपकी सिंगल कॉलम, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इसको बैलेंस भी करना होता है। अब मैंने देखा कि मेरे को साइड कौन सी बड़ी आ रही है, तो मेरे का डेबिट साइड जो है वो अमाउंट ज़्यादा आ रहा है, that is forty one thousand nine hundred rupees. यही बैलेंस मैंने यहाँ उतार दिया forty one thousand nine hundred rupees. फिर forty one thousand nine hundred में से ये सारा अमाउंट मैंने प्लस करके माइनस कर दिया, तो जो बैलेंस अमाउंट बचा वो बचा सिक्सटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड। तो मैंने यहाँ लिखा इकतीस मई लास्ट डेट लिखनी होती है, बैलेंस कैरी डाउन सोलह हज़ार तीन सौ रुपया, ये बैलेंस बचा होगा हमारा। आप इसको ब्रॉड डाउन भी कर सकते हो एक जून के लिए, तो ये बैलेंस ब्रॉड डाउन हो जाएगा सोलह हज़ार तीन सौ रुपया। तो इस तरीके से बेटा अपने सिंगल कॉलम कैश बुक बनानी होती है। सो I hope आपको सिंगल कॉलम कैश बुक समझ आई होगी सब बच्चों को। देखिए स्टूडेंट्स, पिछला क्वेश्चन मैंने आपको सिंगल कॉलम कैश बुक समझाया था। अब हम डबल कॉलम कैश बुक पढ़ेंगे। डबल कॉलम में कुछ नहीं है, इसमें दो कॉलम बनेंगे, एक बैंक के भी बनेंगे, एक कैश के भी बनेगा, ठीक है। इसमें हमारा दो कॉलम बनेंगे, जिसमें बैंक की एंट्री भी लिखेंगे, कैश की एंट्री भी लिखेंगे। और इसमें एक एंट्री आती है कॉन्ट्रा एंट्री, हम कहते हैं उसको कॉन्ट्रा एंट्री। कॉन्ट्रा एंट्री वो एंट्री होती है, वो एंट्री होती है जिसका इफेक्ट दोनों साइड होता है, ठीक है। डेबिट साइड भी होता है, क्रेडिट साइड भी होता है सेम टाइम पर, उसको हम कॉन्ट्रा एंट्री कहते हैं, ठीक है। अब मैं क्वेश्चन करूंगा, आपको समझ आएगी कि कॉन्ट्रा एंट्री कैसे करते हैं। देखिए जैसे ये मैंने क्वेश्चन दे दिया आपको, उसमें डबल कॉलम कैश बुक है, started business with cash, cash आई, तो मैंने इसको टू कैपिटल अकाउंट लिखा एटी थाउजेंड रुपीज़ कैश में। इसमें बनेगा कॉलम डेट रिसिप्ट्स पर्टिकुलर लिख सकते हो, ledger folio cash bank date payments ledger folio cash bank, payment की जगह पर्टिकुलर लिख सकते हो, कोई इशू नहीं है। रिसिप्ट पेमेंट लिख लो तभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट इसके फॉर्मेट्स दिए हुए हैं। तो कैश बुक में ये हमारी डबल कॉलम कैश बुक है, ठीक है।
सो देखिए पहली पहली एंट्री हमने कैपिटल अकाउंट में लिखी, कैश आई हमारे पास एटी थाउज़ेंड, वो मैंने यहाँ पर लिख दी। सेकेंड एंट्री देखिए बेटा, डिपॉजिट इनटू बैंक। अब आपने कैश डिपॉजिट कराई बैंक में, एंट्री बनी होगी बैंक बढ़ा कैश कम होगी, ठीक है। तो ये कॉन्ट्रा एंट्री होगी जिसका दोनों साइड इफेक्ट आ रहा है, बैंक में भी आ रहा है कैश में भी आ रहा है। तो देखिए इफेक्ट कैश शो करेंगे तो एंट्री क्या डालेंगे हम, bank account D R to cash account. तो क्रेडिट साइड कैश आएगा पर नाम बैंक का लेगा, अमाउंट कहाँ पे आएगा, कैश में। तो वही लिखा मैंने, बैंक अकाउंट अमाउंट कैश में, ये लिखा C, C means contra entry. इसके एंट्री का इफेक्ट यहाँ पे भी शो कर रहा होगा, यहाँ पे ये कर रहा है। यहाँ पे आप लिखेंगे टू कैश अकाउंट चार दिसंबर को, अमाउंट बैंक में डाल देंगे क्योंकि बैंक डेबिट कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख रहे हो बैंक डेबिट कर रहा है, डेबिट ही आएगा पर नाम साथ वाले का लेगा। तो अमाउंट कहाँ पे आ जाएगा, बैंक में आ जाएगा क्योंकि बैंक का पैसा ही। तो ये थी कॉन्ट्रा एंट्री, इसका इफेक्ट दोनों साइड आता है। फिर लिखा है रिसीव कैश फ्रॉम राहुल, पैसा आया टू राहुल, कैश आ गई। फिर लिखा है bought goods for cash, goods खरीदे कैश देकर, कैश गई by purchase eight thousand rupees, ठीक है। Brought goods by cheque, cheque दिया गुड्स खरीदे, मतलब बैंक कम हो गया, तो यहाँ पे लिखा हमने, ठीक है। फिर पे टू शाम बाय कैश, शाम को पैसा दिया कैश, शाम कैश गई, ठीक है, समझा रही है। Drew from bank for office use, bank से पैसा विड्रॉल किया ऑफिस यूज़ के लिए, कैश टू बैंक, फिर कॉन्ट्रा एंट्री आ गई, कैश टू बैंक एंट्री आएगी ना ये, फिर कॉन्ट्रा आएगी ये एंट्री, क्योंकि आपने ऑफिस यूज़ के लिए निकाला। तो एंट्री होगी cash account D R to bank account. Sir cash को डी आर करेंगे, कैश में अमाउंट लिखेंगे बट नाम बैंक का लिखेंगे। तो देखिए contra entry to bank account, cash में अमाउंट लिखा। फिर सेम इसकी कॉन्ट्रा एंट्री यहाँ पे पड़ी होगी, ये पड़ी है, बाई कैश अमाउंट बैंक पे लिखा, कॉन्ट्रा एंट्री होगी, ठीक है। फिर rent paid by cheque, rent pay किया, पैसा गया रेंट पे एक हज़ार रुपया। अब उसके बाद हमने क्या करना होता है, देखनी होती है कौन सी साइड बड़ी है कौन सी छोटी है। तो यहाँ पे सामने दिख रहा है कि सर डेबिट साइड जो है वो बड़ी है, कितनी बड़ी है सर, ये आएगा एट्टी थ्री थाउजेंड, ये आएगा फिफ्टी थाउजेंड। यहाँ पे भी हमने लिखा एट्टी थ्री थाउजेंड, फिफ्टी थाउज़ेंड ठीक है बच्चों? अब हमने फिफ्टी थाउज़ेंड में से ये अमाउंट माइनस कर देना ten thousand two thousand one thousand thirteen thousand minus करेंगे थर्टी सेवन थाउज़ेंड रुपीज़ आपका बैलेंस कैरी डाउन आ जाएगा। सेम एटी थ्री में से ये अमाउंट माइनस करेंगे तो फाइव थाउज़ेंड हमारे पास जो होगा वो बैलेंस कैरी डाउन आ जाएगा। इस तरीके से हमें डबल कॉलम कैश बुक करनी होती है। I hope आपको डबल कॉलम कैश बुक समझ आई होगी, कॉन्ट्रा एंट्री समझ आई होगी। कॉन्ट्रा एंट्री फिर समझ लो, कॉन्ट्रा एंट्री वो एंट्री होती है, इसका कैश में भी इफेक्ट आएगा, बैंक में भी इफेक्ट आएगा, डबल इफेक्ट आएगा। तो जब हमें डबल कॉलम करना होता है तो उसमें कैश बैंक अकाउंट बनाने होते हैं, कई जगह पर डिस्काउंट अकाउंट भी बनाना पड़ता है, ठीक है, वो भी आपको समझाऊंगा। और सिंगल कॉलम में हमने सिर्फ देखना होता है कैश की एंट्रीज, जिसमें एक सिंगल ही कॉलम बनेगा जिसमें हमें सिर्फ कैश की एंट्री देखनी होती है, बाकी कोई एंट्री लेनी होती उसमें, क्रेडिट की एंट्री नहीं लेनी होती, सिर्फ कैश की। तो इसमें क्रेडिट की एंट्री लेनी नहीं होती, सिर्फ हमें कैश की या बैंक की लेनी होती है। किसमें? कैश बुक में। अगर सिंगल कॉलम है तो कैश की एंट्री देखनी है, अगर डबल कॉलम है कैश बैंक दोनों की देखनी है, ठीक है। I hope आपको कैश बुक अब समझ आई होगी। Thank you students.